देश का सबसे बड़ा शू कलस्टर भी लोगडाउन की मार जहल रहा है लोगडाउन पीरिड के दरान बहदुरगड की करीब एक हजार दूता फैक्टरियां बन पड़ी है जिससे अब तक करीब पांच हजार करोड रुपे का नुकसान हो चुका है बहदुरगड फुटवेर एसोशेशन के वाइस प्रेजिडेंट नरेंदर छिकारा का कहना है कि लोगडाउन के कारण सभी फैक्टरियां बंद हो गई थी एसोशेशन ने तीन मई तक सभी फैक्टरियां बंद करने का निरने लिया है और अगर लोगडाउन आगे बढ़ता है तो भी वह या तो अपनी फैक्टरियां बंद रखेंगे या फिर 33% श्रमिक लगाकर फैक्टरियों में प्रड़क्शन शुरू करेंगे सर हमारी जो फैक्टरियां बंद है अभी जो अभी MHA के गाइडलेंग के साथ से जो 33% के साथ फैक्टरिय चालू करने का जो आया है वो ट्रैक्टिकली क्योंकि हमारी बहुत ज्यादा लेबर ओरेंटेड यूनिट है तो वो सुचारू रूप से हम 33% में उसमें फिलाल तुरंत हम सक्षम नहीं कि उसको चालू करने में इस वज़र से हमने जो है इसको चालू नहीं किया है अभी फिलाल आप देख सकते हैं कि तीन तारिक तक लोगडाउन चलेगा आप फैक्टरियां तीन तारिक के बाद ही शुरू करेंगे अभी अगर तीन तारिक के बाद भी लोगडाउन अगर बढ़ता है तो अभी हम अपने इसाब से हार कोई एविलेट कर रहा है कि लोगडाउन में किस तरिके से हम कमते कमते अपना चालू कर सकते हैं अगर तीन तारी के बार भी लोगडाउन बढ़ता है तो शैद हमारी मजबूरी होगी कि हमें फिर भी बहुत कम ही यूनिट है जो चल पाएगी सारी फिर भी नहीं चल पाएगी डिमांड सप्लाई और टर्नोवर की बात की जाए तो वो कितना था आपका कितने जो वरकर हैं यहां पर डारेक्ट इंडारेक्ट जो फूटवर वोग से जोड़े हुए हैं लगबग दो लाक्ती क्रीम यहां वरकर है उदोकिक नगर बहादुरगड देश का सबसे बड़ा शू कलस्टर है देश के अधिकांश नॉन लैदर जूतों का निर्मान बहादुरगड में किया जाता है यहां जूता बनाने वाली एक हजार से जादा फैक्टरियां हैं इन फैक्टरियों में दो लाग से जादा श्रमिक अलग अलग शिप्टों में काम करते थे लेकिन लोगडाउन के कारण यहां फैक्टरियां बंद पड़ी है वही फैक्टरी मालक सची ने भी सरकार के उध्योगों को हो रहे भारी नुकसान से बचाने की गुहार लगाई है इंडस्ट्री बैंक की सपोर्ट के बेगार नहीं चल रही है और उसमें हम यह चाते हैं कि हमारे को मोनोटोरियम दिया गया है इंस्टॉल्मेंट पे करने के लिए बट हमारे इंट्रेस्ट आज लगातार बंद इंडस्ट्री पे अक्रू हो रहा है जो कि हम लोग किसी भी सीरो सूरत में देने की सक्षम नहीं हो पाएंगे उस वज़े से हम लिए चाते हैं कि इंट्रेस्ट का हमारे को वेवर किया जाए और दूसरा हम चाते है कि कोई भी अगर हमारे वेपारी भाई अगर कोई किसी इंस्टॉल्मेंट को रीपे करने में आगे जाकर करके क्योंकि लॉक्डाउन से एक नौमी में बहुत ब्रेकड करेक्शन हमारा कोई भी इस दूसरान हमारा बिजली का ना काटा जाए कोई भाई अगर नई बिजली का बिल दे पाता है तो वो ना काटा जाए लोगडाउन खुलने के बाद भी जूता बनाने वाली इन फैक्टरियों को लाइन पर आते आते करीब धाई महीने का समय लग जाएगा। जूता बनाने और बेजने के साथ साथ इसकी सप्लाई चेन भी बिलकुल तूट चुकी है। ऐसे में सरकार को इस और ध्यान देने की आवशकता है ताकि फैक्टरियों लोगडाउन खुलने के बाद सुचारू रूप से चल सके और श्रमिकों को बेरुजगार होने से बचाया जा सके। भारत नाइन के लिए बहादुर गड़ से परवीन कुमार धंकड की रिपोर्ट